Hello my dear smart chefs, कैसे हैं आप आज? तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही लाजवाब बर्थडे केक की रेसिपी, जिसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए रेसिपी देख लेते हैं।
तो सबसे पहले हम कढ़ाई को प्री हीट पे लगा देंगे। कढ़ाई में इस तरीके से नीचे एक छोटी सी कटोरी या स्टैंड रख देंगे, फिर ऊपर से ढक्कन से ढक देंगे और इसको लो फ्लेम पे दस मिनट के लिए प्री हीट होने के लिए रख देंगे। अगर आप इस केक को ओवन में बनाने वाले हैं तो ओवन को एक सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस पे प्री हीट पे लगा दें। तो अब हम केक बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम चीनी को पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो तिहाई कप चीनी ले ली है। इसको हम डाल देंगे मिक्सी एक ग्राइंडिंग जार में और एकदम फाइन पाउडर होने तक पीस लेंगे। अगर आपके पास पहले से ही पाउडर शुगर है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारी चीनी पिस चुकी है। तो अब हम इसमें डालेंगे मैदा। तो अब हम इसमें डेढ़ कप मैदा डाल देंगे। सभी INGREDIENTS की लिस्ट आगे वीडियो में दे रखी है, तो आप वहाँ से नोट डाउन कर सकते हैं। अब इसमें जाएगा दो तिहाई कप मिल्क पाउडर और फिर इसमें जाएगा आधा टीस्पून बेकिंग सोडा और एक टीस्पून बेकिंग पाउडर। अब जार का ढक्कन लगा देंगे और मिक्सी को एक बार चला देंगे ताकि सभी ड्राई INGREDIENTS अच्छे से मिक्स हो जाएं। इधर हम बेकिंग टिन को भी अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। तो बस आप बेकिंग टिन के साइड्स में और बॉटम में अच्छे से इस तरीके से ऑयल लगा दें और ये अच्छे से ग्रीस हो जाएगा। आपको बेकिंग पेपर या पार्चमेंट पेपर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पे हमारे ड्राई INGREDIENTS अच्छे से मिक्स होकर के तैयार हो गए हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप ऑयल। ऑयल की जगह आप घी या बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी एक चौथाई कप ही पड़ेगा। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक टीस्पून Vanilla essence और एक टीस्पून Vinegar। Vinegar यानी कि सिरके की जगह आप नींबू के रस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक कप दूध और फिर से जार का ढक्कन लगा देंगे। और अब आप मिक्सी को पल्स देते हुए चलाइएगा ताकि हमारे केक की बैटर की ओवर मिक्सिंग ना हो और जो बैटर है वो निकल करके बाहर ना गिरे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से हमारा बैटर बन करके तैयार हो चुका है। कितने बढ़िया रिबन्स बन रहे हैं। तो ये बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है एक केक बैटर की। तो अब हम इसको ट्रांसफ़र कर लेते हैं अपने केक मोल्ड में। तो अब हम इसको काउंटर पे ही पाँच से छः बार टैप करेंगे और फिर ले चलते हैं इसको बेक करने के लिए। तो अगर आप इसको ओवन में बेक करने वाले हैं तो इसको बेक करेंगे एक सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस पे चालीस मिनट के लिए एक प्री हीटेड ओवन में।
और अगर आप मेरी ही तरह इस केक को कढ़ाई में बेक करने वाले हैं तो हम इसको लो फ्लेम पे चालीस से पचास मिनट के लिए बेक करेंगे, या फिर तब तक जब तक टूथपिक एकदम क्लीन नहीं निकल करके आ जाता। तो दोस्तों बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि प्री हीट करना ज़रूरी है क्या? तो दोस्तों जिस तरीके से ठंडे तवे पे रोटी नहीं डाली जाती, तवे को पहले थोड़ा सा गर्म किया जाता है, इसका मतलब प्री हीट किया जाता है, उसी तरीके से बेकिंग के टाइम पे भी बर्तन को या अवन को पहले प्री हीट किया जाता है। तो यहाँ पे करीबन चालीस मिनट बाद हमारा केक बहुत ही बढ़िया तरीके से फूल चुका है और इधर मैं आपको इसको टूथपिक से भी चेक करके दिखा देती हूँ। तो ये हमारा टूथपिक बिल्कुल क्लीन आया, आप देख सकते हैं। तो अब हम इस केक को निकाल लेंगे और फिर काउंटर पे ही इसको दस से पंद्रह मिनट के लिए ठंडा होने देंगे। दोस्तों एकदम गर्मा गर्म केक को कभी भी अनमोल्ड करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। तो दस से पंद्रह मिनट बाद जब ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा तब हम एक चाकू को इस तरीके से चारों तरफ फिरा देंगे ताकि ये हल्का सा रिलीज हो जाए। और फिर हम इसको डायरेक्टली एक वायर रैक के ऊपर इस तरीके से अनमोल्ड कर लेंगे। तो दोस्तों जब केक गर्म होता है तो तुरंत ही उसके ऊपर आइसिंग नहीं लगाते हैं, वरना आपकी जो क्रीम है उसके मेल्ट होने का डर होता है। तो अब हम इस केक को एक से दो घंटे के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब यहाँ पे मैंने व्हिपिंग क्रीम ली है, तो ये नॉन डेयरी व्हिपिंग क्रीम है, तो ये पहले से ही मीठी होती है, इसमें चीनी डालने की ज़रूरत नहीं होती है। तो इसको हम बीटर से अच्छे से फेंट लेंगे। तो दोस्तों ये जो व्हिपिंग क्रीम्स हैं ये आपको बेकरी की दुकानों पे आसानी से मिल जाती हैं। इसकी जगह आप व्हिपिंग क्रीम पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि ऑनलाइन बहुत ही आसानी से अवेलेबल है। पहले के कुछ केक्स में मैंने व्हिपिंग क्रीम पाउडर से ही काम किया है। तो क्रीम को अच्छे से व्हिप करने के लिए कुछ पॉइंट्स होते हैं, जैसे कि आपकी क्रीम अच्छे से ठंडी होनी चाहिए। तो ये जो नॉन डेयरी व्हिपिंग क्रीम है ये ऑलरेडी इसको फ्रीज़र में ही स्टोर करना होता है, तो ये ऑलरेडी अच्छी खासी ठंडी है ही। और दूसरा, जब आप इसको बीट करें तो आपका जो बीटर है वो एक ही तरफ को घूमना चाहिए। तो यहाँ पे हमारी जो व्हिपिंग क्रीम है बहुत ही बढ़िया तरीके से व्हिप होकर के तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हैं कितने बढ़िया पीक्स बन करके आ रहे हैं। तो अब हम चलते हैं अपने केक की तरफ। तो दोस्तों अगर आप अपने केक के ऊपर फ्रॉस्टिंग या आइसिंग नहीं करना चाहते हैं तो वो भी चलेगा, क्योंकि ये केक बहुत ही ज़्यादा डिलिशियस बन करके आता है। तो अब हम यहाँ पे केक का ऊपर का ये जो डोम है उठ करके जो आ गया है, इसे इस तरीके से काट देंगे।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो केक है कितना एरी बन करके आया है। इसका मतलब ये बहुत ही सॉफ्ट बन करके आया है। अब हम केक को फिर से एक बार बीच में से इस तरीके से काट लेंगे ताकि इसकी दो लेयर्स हो जाएं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं केक को ब्रेड नाइफ से काट रही हूँ। अगर आपके पास इस तरीके का ब्रेड नाइफ नहीं है तो आप इसको किसी सिरेटेड नाइफ से ही काटिएगा, इससे ये जो केक है बहुत ही आसानी से कट जाता है। तो यहाँ पे हमारे पास दो इक्वल साइज के स्पॉन्ज तैयार हो गए हैं। तो अब हम पहले इस स्पॉन्ज पे Sugar syrup लगा देंगे। तो इस Sugar syrup को बनाने के लिए आप दो से तीन टेबलस्पून पानी ले लीजिए और इसमें दो टीस्पून चीनी डाल दीजिए, उसको अच्छे से घोल लीजिए और आपका Sugar syrup तैयार हो जाएगा। तो अब हम यहाँ पे एक टर्न टेबल के ऊपर प्लेट लगा देंगे और इसके ऊपर हल्की सी व्हिपिंग क्रीम लगा देंगे ताकि हमारा जो केक है वो फिसले नहीं, और फिर हम स्पॉन्ज को इसके ऊपर रख देंगे। अब हम स्पैचुला की मदद से इस स्पॉन्ज के ऊपर अच्छे से क्रीम लगा देंगे। तो क्रीम जितनी भी आपको पसंद हो आप उतनी लगा सकते हैं, ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा लगाइएगा, कम पसंद हो तो कम लगाइएगा। अब क्योंकि मैंगो सीजन चल रहा है तो अब मैं इसके बीच में लगा दूंगी कुछ मैंगो के पीसेस और फिर दूसरे स्पॉन्ज पे हम अच्छे से क्रीम लगा देंगे। तो इस तरीके से स्पॉन्ज के ऊपर क्रीम लगा करके जब हम इसको पलट करके रखेंगे तो आपका जो फ्रूट है, जो भी आप यूज़ कर रहे हैं, जैसे इस समय मैंगो का सीज़न है तो मैं मैंगो का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप अगर पाइनएप्पल, स्ट्रॉबेरीज जो भी इस्तेमाल करना चाहते हैं वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इससे जो फ्रूट होगा वो क्रीम में अच्छे से चिपक जाएगा। तो यहाँ पे स्पॉन्ज के ऊपर अच्छे से क्रीम लग गई है। तो अब हम इसको इस तरीके से पलटा करके केक के ऊपर रख देंगे। अब वापस से टॉप लेयर पे भी अच्छे से Sugar syrup लगा देंगे और अब हम पूरे के पूरे केक को क्रीम से अच्छे से कवर कर देंगे। तो इस समय आप केक के ऊपर थोड़ी सी कम ही क्रीम लगाइएगा, इसे क्रम कोट कहते हैं। इस समय जो हम कोटिंग कर रहे होते हैं इसमें केक के जितने भी क्रम्स हैं वो बाइंड होकर के क्रीम में आ जाते हैं और जो फाइनल आपका कोट रहता है वो एकदम प्योर वाइट कलर का आता है। तो ये क्रम कोटिंग होने के बाद हम केक को दस से पंद्रह मिनट के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे पंद्रह मिनट हो चुके हैं और हमारा जो केक है बहुत ही अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब हम इस पे फाइनल कोट कर देंगे। क्रीम को केक के चारों तरफ लगाने के बाद हम इस तरीके से एक पाइपिंग बैग तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मेरे पास पाइपिंग बैग है, अगर आपके पास ना हो तो आप किसी दूध के पैकेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें मैंने एक नोज़ल लगा दिया है और अब हम इसमें छोटे छोटे से फ्लावर्स बनाएंगे।
तो केक के बॉर्डर पे मैंने इस तरीके से छोटे छोटे से फ्लावर्स बना दिए हैं और अब हम इन फ्लावर्स के ऊपर इस तरीके से मैंगो क्यूब्स रख देंगे। तो इन मैंगो पीसेस को हमने ऑल्टरनेटिवली लगाया था, तो अब बीच में हम इस तरीके से चेरीज लगा देंगे। तो यहाँ पे हमने चेरीज और मैंगो लगा दिया और हमारा केक ऐसे भी बहुत ही एलिगेंट लग रहा है, मगर आज हम इसके ऊपर थोड़ा सा चॉकलेट गनाश से भी डेकोरेशन करेंगे। तो यहाँ पे मैंने White chocolate ले ली है, इसको पतला पतला काट लिया है और अब मैं इसको मेल्ट कर रही हूँ माइक्रोवेव में थर्टी थर्टी सेकेंड्स के बर्स्ट दे के। तो यहाँ पे मैंने तीस सेकंड के लिए इसको माइक्रोवेव किया, फिर मिक्स किया, फिर तीस सेकंड के लिए माइक्रोवेव किया और यहाँ पे हमारी तो यहाँ पे हमारी चॉकलेट मेल्ट हो चुकी है। तो अब हम इसमें एक टेबलस्पून ये व्हिपिंग क्रीम डाल देंगे। तो दोस्तों, कोई भी चॉकलेट गनाश बनाने के लिए आपको अलग से चॉकलेट को मेल्ट करने की ज़रूरत नहीं है। आप बस क्रीम को हल्का सा गर्म करके एकदम पतली कटी हुई चॉकलेट में इस तरीके से डाल करके मिक्स कर दें और आपका चॉकलेट गनाश तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा वाइट चॉकलेट गनाश तैयार हो गया है। तो अब हम इसमें डाल रहे हैं थोड़ा सा येलो फूड कलर, क्योंकि हमने उसमें मैंगो का डेकोरेशन दिया है इसलिए हम इसमें येलो फूड कलर डाल रहे हैं। कलर को अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर हम इसको डाल देंगे एक पाइपिंग बैग में। तो अब आप इस गनाश से या तो केक के ऊपर कुछ भी लिखना चाहते हैं, हैप्पी बर्थडे, हैप्पी एनिवर्सरी, जो भी लिखना चाहते हैं आप वो भी लिख सकते हैं, या फिर इस तरीके से साइड में हल्का हल्का डिज़ाइन बना सकते हैं जिस तरीके से मैं बना रही हूँ। केक के सेंटर में भी आप अपनी पसंद का कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं, इसमें आप अपनी क्रिएटिविटी, अपना इमेजिनेशन यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कुछ इस तरीके की सीधी सीधी लाइंस खींच रही हूँ और फिर हम टूथपिक की मदद से इस तरीके से इसके ऊपर डिज़ाइन बना देंगे। तो दोस्तों, इस लॉकडाउन में इस ज़बरदस्त केक की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगा। अभी के लिए विदा लेते हैं, फिर से मिलते हैं मंडे वेडनेसडे और थर्सडे को सुबह नौ बजे। तब तक के लिए घर का खाएं, अच्छा खाएं, स्टे हेल्दी एंड एंजॉय।